मधू बनी में एक राजपूत परिवार के हत्या हुई थी यह इतने जस्वी जादव है जो वहां जाकर लाखुर के अदिये थे यह तो समाज के लोग यहां नहीं पहुंच रहा है जो समाज के ठेकदार हो यहां नहीं पफू यादव ने दो लाखी नाम रखता है हम पांच की नाम रखते हैं ऐसे लोगों को मारने के हैं ऐसे लोगों को एक दम पिहार में छुटता अगर छोड़ दिया जाए यह हर समाज हर जाख के लिए यह लोग खत्रा है तक रुपे मारने मारने की बात करते हैं आफिर ऐसी मोबत क्यों आ गई देखिए इतना जान लिजिए जब हाथी पागल हो जाए तो उसको मारने के अलाबा कोई रास्ता नहीं बनता है मोना ठाकूर जैसा अगर उग्रबादी आतंगवादी और अपराधी समाज में ऐसे ही छुटता घुमेगा तो हर समाज हर तबके के लोगों को इससे खत्रा है ऐसे लोगों को गोली मारी द चाहिए भी चोड़ा है पर मोना ठाकूर अगर में मिल जाए उसको फासी पर लटका देंगा इससे अपराधियों को इस देश में इस सार में रने की कोई जरूरत नहीं है ये नितीश कुमार की पुतला को दहन किया जा रहा है और ये कहीं ने कहीं एक संकेति कभी दिखाया ज़रे एक संकेत दिया जा रहा है कि किस तरह से ये तस्वीरे देखिए पुरे बिहार में देखने को आपको मिल रही है ये तस्वीरे देखिए किस तरह से पटना के कारगिल चोग के ठीक सामने में जन अधिकार पार्टी के जितने भी लोग है जो छात्र है ये किस तरह से देखिए आज प्रदा सामने में देखा हुआ है पटना साइंस कोलेज से कारगिल चोग गांधी मैदान तक के गोपार एक बजे निवेदा कमनी स्यादा पुर्विछात अध्यक्ष पटना विश्व विद्यागा ये उनके सांथ की जो दोस्त है उनके ये सारे के सारे जो उनके पार किस तरह से विधंड़ कोरण बजेंदा शादा करो और आपी अ कितिस में दोसर की विदेंस को टेमन लें ये किषोны ने परहए डे रहने, खात रेकता चिन्दा बाद चिन्दाबाद ठीज कुमार मुर्दाबद, चरीफ किसानों के नंसरहार करना, बंद करो नितीज कुमार मुर्दाबाद मुर्दाबाद नितीज कुमार मुर्दाबाद यह तस्वीरे देखिए आज किस तरह से नितीश कुमार के प्रसासन के ऊपर में सवाल उठाया जा रहा है कि कटिहार में जो साथ यादो साथ किसानों की नरसंगहार हुई उसको लेकर के पटना में जो पटना इंवर्सिटी के पूर्व छात्रा ध्यक्षा मनिस्यादा उन्हें पैदाल मार्च निकाला है पटना साथ नरसंगहार हो रहा है सरकार क्यूं मौन है आपको याद हो आपके जिला में किस तरह से हथ्या हो रहा है यादों का आप मौन क्यूं है लेकिन आज तेजस्वी आदो मौन है ये सवाल अपने आप में बेहद खास है यहीं तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं पटना कारगीन सोक से ये तस्वीर हम दिखा रहे हैं कि जो कर्टिहार में हुआ दो तारीक को ये कांड हुआ और दो तारीक से आज 12 तारीक हो गया उसम से ये तस्वीरे देखिए किस तरह से यहां पर पटना के कारगीन चौक कर जूंग तो पासितों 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 करियार मामले की शुवियों गाच करानियों की ऐसी नारे लगाए जा रहे हैं गिरने दिजे गिरने दिया आठ जा भाई आनाम से गिरने दो रोसान रोसान भाई यह तस्वीरे देखिए अब हम आपको दिखा रहे हैं कि जो पटना इंवर्सिटी के पूर्वी छात्रा ध्यक्ष है मनीज यादव जिनके अन्रक्षन में यह आज पटना के सडकों पर फुतला धहन किया गया अब मनीज जी इस पर बातचित अपना कहेंगे बस कुछी दे अब मैं अब हम बातचित करना शुरू करते हैं आपको बातचित सुनाते हैं इसी खाला था था माइक नीचे कर लिए सभी कोई बड़े भाई कि आज 15 दिन बीच चुके है 15 दिन बीतने के बाद जो अपराधी है मोना ठाकूर अपराधी है वो घूम घूम कर इंतर्वी और बयान दे रहा है अपनी लोग पिरियता बरहाने में लगा हुआ है लेकिन कटिहार का परसासर अभी तक उसको पकरने में नाकाम है कटिहार बीम सिर्फ और सिर्फ बयान बाजी कर रहे हैं कटिहार स्स्पी मोना ठाकूर को बचाने में लगा हुआ है और बिहार का जो सरकार है वो गांधिय जी के तीन बंजरों की तरह आख पे पत्टी बाण चुकी है बूर पे पत्टी बाण चुकी है और कानों को पूरी तरह बंद कर चुका है पूरी तरह से पिहार परसासन पूरी तरह से पिहार परसासन लाचार नजर आर ये इस मामले पे गरीब किसानों के हत्या हुई है सरकार ना तो अभी तक मुआजा देने पहुंची है ना सुरक्षा बेवस्था की कोई करेंटी है ना वहाँ पे अभी तरह कोई परसासन ने जाके कोई ठोस कदम उठाया है पूरी तरह से ये सरकार अपराज के मामले में पूरी तरह से बिफल नजर आ रही है मांग है कि इस मामले में बरे बरे नेताओ का भी हात है मौना ठाकूर गिरफ्तारी नहीं होने के पीछे CBI चार्ज की मांग आज हम लोग करने आए अगर CBI चार्ज नहीं होती है और मौना ठाकूर को 72 घंटे के अंदर अगर गिरफ्तार नहीं क्या आता है मुखमंत्री अवास का हम लोग फिराव करने निकलेंगे पूरा पटना भिश्वी डाले पूरा पिहार का लोग एक जुट होकर इस नाकारा निकम्मी सरकार के खिलाब हमें तो लगा था कि महाकटवंदन की सरकार है यह जिनकी हत्या हो यह कों लोग हैं यह वही महाकटवंदन के लोग हैं जो सबसे अग्रिम पंती में लाठी लेकर खरे रहते हैं आकिर इनके साथ भी आजन नाय हो रहा है तो यह किसमें चुपी तो रहेंगे यह किसके लिए सरकार में बैठे हुए यह पूरी तरह से लाचार और बिफल सरकार है जब तक इन लोगों को नयाय नहीं मिलता सिर्फ एक नयता पप्पू यादा भी यह इन लोगों के पास गया हैं जिनके बाद कुछ करवाई हुई है सब्सक्राइब अगर जल से जल उसे किरफ़तार नहीं करते हैं और हम लोग यह सवाल मानियम मुखमंत्री जी से ही पूछेंगे डिप्टी सीयम की कोई भैलू नहीं है डिप्टी सीयम की अवकाद तो हमको समझ में आ रही है आज जब नयाय नहीं मिल रहा है उनके समाज के लोग थे उनके पार्टी के मज़ूद कोड़ भोटर थे हम देट उनके उकाद जान ली क्योंके उकाद क्या है तो इस परस्ट है ये नयाय बिहार के मानियम मुखमंत्री जी अगर नहीं किलवा पाएंगे हम लोग मरने मरने को तयार है लेकिन गरीब बंचीतों पर जिस तरह से नर्स अंगार हुआ इसके खिलाप हम लोग चुपने है दो तारीकी मामला है और आज 12 तारीक आप प्रोटेश्ट करें बीच में कहां मंदा उतारेनेता कहां गायब थे देखिए हम लोग लगतार जन संपर के माधियम से लोगों को बता रहे हैं इस मामले में क्या है कम भीड़ता है और लगतार हम लोग जातरों के बीच याकर लबाओं के बीच जाकर जंस पर के माधियम से भर्णा के माधं इसी लिए लेड़ सोुकत हैं हम लोग सरकार का न्यायद देहना चाहा हैं तरहरे हैं म tahun 19兩個 मरने मारने से लेकर भर्णा परदस्ट देखियं इतने जान लिए जब हाथी पागल हो जाए तो उसको मारने के अलावा कोई रास्ता नहीं बनता है मोना ठाकूर जैसा अगर उग्रबादी आतंगवादी और अपराधी समाज में ऐसे ही छुत्ता घुमेगा तो हर समाज हर तबके के लोगों को इससे खत्रा है ऐसे लोगों को गोली माली देन चाहिए भी चौड़ाएं पर मोना ठाकूर अगर हमें मिल जाए उसको फासी पर लटका देंगा इससे अपराधियों को इस देश में रने की कोई जरूरत नहीं है तो मैं मानता हूं ऐसी सरकार नहीं रहे बिहार में क्या ये तूजे इसी मधूबनी में राजपूत परिव ये तो समाज के लोग यहां नहीं पहुंच रहे हैं जो समाज के ठेकदार है वो यहां नहीं पहुंच रहे हैं तो आप पूरी तरह समझे कि आज ये समाज पूरी तरह से लाचार हो चुका है इसको देखने वाला कोई नहीं है और जिस तरह से जो सरकार के लोग हैं जो इस कम से कम पठना से एक सो गारी से जाएंगे हमारी जो भी जरूरते होगी वहां हम लोग केंप करेंगे वहां जो भी मदद गाउंवालों को हमसे चाहिए होगा मदद देंगे वहीं रहेंगे वहीं सोएंगे और चैलेंज करते हैं आप लोग के चैनल के माधियम से कि जिसे हिम् पहले की रफ्तार हुआ है और दस साल ते नर्गियों को वहां भर में निकलना मुश्किल है अब बताइए कि 10 साल बाद उसका नाम अगर सामने आया है बताइए जब अपर आज चरम सिमा पार करदेती है अपराज की चरम सिमा जब पार हो जाती है तो हमें लगता है कैसे आपराज जब निरंगत सहरों में अफिर MAN रेंद यह दमखता अगर थोड़ दिया जाए इसे । संग्यान में तो है ढbeing करही लोगों का में सजब करते हैं यह लोगों को मान थ्याइब पर न informal ये ग्रता सकते क्षेत्री यहाelा नहीं मतल़ मर लोगों को पफ्पु यादब ने 2 लाकी नाम तो देख लिजिए जो नरसंगार की मामला थी अब यह आग की लपटे पुरे बिहार में धीरे-दीरे फैला शुरू हो गई है और साब तौर पे कहा जाए तो जो दो तारीका घटना था वो अब साथ तारीक नौ तारीक और बारा तारीक क्या आने वाले समय में देखा जाए तो धीरे-दीरे बढ़ते जाएगा बाकी नमस्कार नाम कैसा हुआ पब्लिकेश्यस अनफे फेस्बूक लाइप पेज देख रहते बहुत-बहुत धन्यवाद